Single layer 36 SLOT 18 कोयले। SLOT हमारे 36 हैं, कोयले 18 हैं और हमें मोटर को चार POLE की WINDING करनी है, मतलब 1440 आरपीएम। चार POLE हो गए, इसका मतलब ये आरपीएम हो गए 1440 आरपीएम पे इसको घुमाना है। तो थोड़ा सा इसमें क्या-क्या अंतर आएगा, कैलकुलेशन क्या-क्या होगी, तो थोड़ा सा जो नॉर्मल जो फार्मूले हैं उसमें थोड़ा प्लस माइनस करना पड़ता है। तो सबसे पहला फार्मूला क्या होता है अपना, SLOT बटा POLE, क्या हो, पिच निकालने का। तो यहाँ पर जैसे ये पिच है, ये पिच, पिच निकालने के लिए SLOT बटा POLE करते हैं। तो SLOT हमारे हैं 36 और POLE 4, तो हो गया 9, 1 से 9। यहाँ पर थोड़ा सा आपको चेंज करना है, 1 से 9 में आपको single layer WINDING नहीं हो सकती है। अब क्यों, उसमें सम संख्या चाहिए, विषम नहीं काम की। या तो 1 से 8 करो या 1 से 10 करो। अब आप पे क्या निर्भर करता है कि आप 1 से 8 कर लोगे या 1 से 10 करोगे। तो 1 से 8 करने से कॉपर की बचत होती है, तो वो शॉर्ट पिच हो गया। तो ये पिच में यहाँ पर आपको प्लस माइनस वन करना पड़ेगा अगर आप single layer करते हैं तो। डबल लेयर करते हैं तब तो 1 से 9 डाल करके WINDING कर लो, हो जाएगी। लेकिन single layer में अगर 1 से 9 करके फार्मूले के हिसाब से करने जाओगे तो बैठेगा ही नहीं। आपको तीन कोयले, दो तीन कोयले डालेगी, उसके बाद तीसरी चौथी कोयले डलेगी नहीं आपके, क्योंकि जब single layer है एक SLOT आपको खाली छोड़ना है, सम संख्या चाहिए। सम संख्या के लिए अपन इसको या तो 1 से 8 करो या 1 से 10 कर दो। 1 से 10 में COIL थोड़ी बड़ी हो जाएगी तो कॉपर ज़्यादा लगेगा, स्वाभाविक बात है। अगर मोटर में अगर एक पिच का अगर अंतर कर दिया तो मोटर की जो कंप्लीट WINDING करोगे उसमें हो सकता है टोटल जो वेटेज है 3 किलो की जगह 4 किलो वायर लग जाएगा। जब 4 किलो होगा तो 6 किलो लग जाएगा, मतलब वायर आपका ज़्यादा कंज्यूम हो जाएगा और स्पीड तो वही की वही रहेगी। जब तो 4 POLE की है तो वही स्पीड रहेगी, चाहे आप 1 से 8 में बनाओ चाहे 1 से 10 में बनाओ या 1 से 9 में बनाओ, तो 1 से 9 में बन नहीं सकती है single layer. इसलिए पहला तो अंतर ये हुआ, ठीक है। तो आपको पिच लेना है 1 से 8, कैलकुलेशन के हिसाब से 1 से 9 आ रहा है, लेना पड़ेगा 1 से 8, क्योंकि आप single layer कर रहे हैं इसलिए। डबल लेयर में 1 से 9 ले सकते हो, ठीक है। दूसरा था अपना COIL ग्रुप। COIL ग्रुप, अब COIL ग्रुप जो है, COIL ग्रुप का फार्मूला क्या था, फेस इंटू POLE। तो 3 फेज और 4 POLE कितना हो गया, 12, है ना। अब 12 आपको ग्रुप बनाने हैं और कोयले हैं 18, अब फिर गड़बड़ है। बारह, 18 कोयलों को 12 पे कैसे बांटोगे?
Total number of coil 18 है और COIL के ग्रुप हमें 12 बनाने हैं, तो 18 बटे बारह करेंगे अपन। 18 बटे बारह करोगे तो कितना आएगा, ये तीन बटा दो हो गया, तो ये एक पॉइंट पाँच आया, डेढ़। अब डेढ़ COIL कहाँ से लाओगे, डेढ़ कोयलों का ग्रुप बनाना पड़ेगा। या तो दो COIL का ग्रुप बनेगा या एक COIL का ग्रुप बनेगा। अभी पहले में तो सब COIL ग्रुप जो थे वो एक COIL एक ग्रुप का काम करते थे तो, तो हो गया था, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा ये एक पॉइंट पाँच आ रहा है। अब डेढ़ COIL कहाँ से करनी रही, एक COIL बनाओ नहीं एक आधी करो, तो ये दिक्कत है। तो इसलिए आपको ये करना पड़ेगा कि एक COIL तो सिंगल एक ग्रुप बनाओ, फिर नेक्स्ट जो आर का जो ग्रुप आएगा उसमें दो कोयले एक साथ इकट्ठे बनाओ, फिर सिंगल करो, तो एक सिंगल एक डबल एक सिंगल एक डबल, ऐसे आपको कोयले बनानी पड़ेगी। ऐसे करके ग्रुप बनाओगे तब जाके आपके बारह ग्रुप बन पाएंगे। ठीक है, डिजाइन देखते हैं कैसे होती है, थोड़ा सा हटके है। तो ये शुरुआत करें, सिंगल डबल सिंगल डबल ऐसे करना पड़ेगा। और पिच अंतर ले लिया आपने, एक से आठ करना है, शॉर्ट पिच अपन करते हैं, इसको शॉर्ट पिच बोलते हैं। एक पिच एक स्लॉट कम कर दिया तो एक से आठ में एक COIL डालनी है। शुरुआत यहाँ से करें, एक से आठ, ठीक है, एक से आठ में हमने ये एक COIL डाल दी, ये COIL हमने एक डाल दी। ये सिंगल COIL रखनी है आपको, ये COIL सिंगल रखनी है। आप फिर नेक्स्ट जो COIL आपकी आएगी, नेक्स्ट एक स्लॉट छोड़ के जो WINDING अपन करने जा रहे हैं, नेक्स्ट ये एक स्लॉट छोड़ करके ये कर ली। अब इसके बाद पीछे से एक स्लॉट छोड़ के अब ये जो आप करोगे, ये एक COIL न लेकर के ना दो कोयलों का ग्रुप बनाना है, एक स्लॉट छोड़ के। ये, ये थोड़ा सा अंतर इसमें आएगा इस मोटर को बनाने के लिए। ये एक ग्रुप होगा डबल का ग्रुप, एक सिंगल COIL एक डबल COIL, दो कोयलों का ग्रुप बना दिया हमने। फिर नेक्स्ट आएगी वो वापस सिंगल हो जाएगी, एक स्लॉट छोड़ के। नेक्स्ट COIL यहाँ से आएगी, ये इस प्रकार से ये वापस सिंगल हो जाएगी, ठीक है, ये सिंगल COIL हो गई। फिर अगली जो भी COIL आ रही है वो फिर डबल हो जाएगी। तो इसके बाद ये COIL है, जो क्रम है वही चलता रहेगा इस प्रकार से। ये सिंगल फिर डबल और सिंगल और डबल, इस प्रकार से ये करते रहना है आपको, तब जाके आपके बारह ग्रुप, टारगेट अपना क्या है, बारह ग्रुप होने चाहिए, बारह ग्रुप तभी बनेंगे। ये डबल COIL, फिर नेक्स्ट जो भी आपका कलर चेंज करते जाओ, नेक्स्ट जो COIL आई है वो सिंगल होगी, ये दो का एक ग्रुप, फिर सिंगल, फिर एक डबल, ऐसे। ये आपका थोड़ा सा स्पेशल है ड्राइंग, इसलिए थोड़ा ध्यान रखना है कि ये सिंगल फिर डबल फिर सिंगल फिर डबल, इस प्रकार से ये करते जाना है। तो हर फेस के हिस्से में छः छः कोयले आनी चाहिए। अभी सिंगल की बारी है ना, अभी ये सिंगल, ये फिर नेक्स्ट आपके डबल, ये थोड़ा सा इस प्रकार से चेंज आएगा, ये डबल आया ना, ये सिंगल फिर डबल फिर सिंगल फिर डबल, इस प्रकार से कोयलों का जो क्रम है हमारा एक स्लॉट छोड़ करके ये कंटिन्यू चलता रहेगा, ये सीक्वेंस ऐसे ही चलेगा। आर वाई फिर बी आया, बी की सिंगल, बी की सिंगल कोयल आएगी, मतलब हर फेस के साथ। फिर नेक्स्ट जो आ रहा है फिर आर के आएगी, आर के डबल हो जाएगी यहाँ। ऐसे आपको करना है ये थोड़ा सा, इसलिए ये स्पेशल डायग्राम बनता है <laughs> single layer का, डबल लेयर में दिक्कत नहीं आएगी आपको। ये single layer में, ये डबल में तो जैसे डेढ़ का तीन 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 कोयलों का ग्रुप बन जाएगा, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। आर फिर वाई, वाई की फिर सिंगल है ना, ये एक नंबर, ये साइड इसकी यहाँ आ जाएगी इस प्रकार से ये। और फिर नेक्स्ट जो ब्लू बच गया उसकी डबल कोयल आएगी, ये सिरा बाहर निकला है, ये दो यहाँ आ गया, ये ये इस प्रकार से। फिर ये दो कोयले एक साथ हैं तो इसलिए हमारी ये दूसरी कोयल इससे जुड़ जाएगी। इस प्रकार से कोयलें आपकी भरी जाएगी। ये, ये WINDING होगी ऐसे, ठीक है। थोड़ा सा चेंज है, नियमों में थोड़ा संशोधन हुआ, आवश्यकता पड़ी, क्या पड़ी भाई, इसके अंदर भी single layer करना है तो हमारा सेटिंग बैठ नहीं रहा है भाई, single layer करेंगे तो single layer में ही दिक्कत है, डबल लेयर में कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप जब single layer करेंगे 36 स्लॉट 18 कोयल तभी है ये, बाकी में तो दिक्कत है ही नहीं। तो तभी तो ये सिस्टम है कि भाई पीच भी आ रहा है, विषम संख्या आ रही है, उसको सम संख्या करनी पड़ेगी, और ये डेढ़ का ग्रुप आ रहा है तो फिर उसको एक दो एक दो करनी पड़ेगी। इस प्रकार से हमारे पास में टोटल जो 18 कोयले हैं, ये कैसे बंटवारा होता है, 18 टोटल कोयले हैं जो तीनों फेजों में बराबर बराबर WINDING के हिसाब से बांटो उसको। जो मोटर होती है थ्री फेज की जो मोटर है वो बैलेंस WINDING कहलाती है। बैलेंस मतलब तीनों फेजों का बराबर बराबर बंटवारा, ठीक है। अब बंटवारा करने में क्या आया है, बंटवारा करते समय जैसे ये आया 18 का तीन भाग में बांटेंगे तो एक के हिस्से में कितनी आई, 6 कोयल आई, 6 कोयले आ गई। अब एक फेस की 6 कोयले, अब पोल बनाने हमें 6 बनाने तो देखिए कि कोयल 6 दिशा में आ गई तो 6 पोल बन गए। लेकिन जब 4 पोल बनाने तो भाई 6 कोयले हमारे पास में कोयले हैं 6, पोल बनाने हैं 4। अब ये 6 कोयले के 4 पोल बनाने पड़ेंगे तो एक सिंगल फिर डबल फिर सिंगल फिर डबल, इस प्रकार से सेटिंग करना पड़ेगा। अब यहाँ ये चित्र देख लो, एक सिंगल है रेड की, फिर ये 2 की आ गई, फिर ये सिंगल है, फिर 2 की, हो गए 4 पोल। तो इस प्रकार से ये 4 पोल बनते हैं।
बाकी के कनेक्शन आपके एज इट इज़ है। अभी ये हमारे ग्रुप जो है वो बारह ग्रुप हो गए। जो अपना ग्रुप चाहिए थे फेस इंटू पोल करके बारह ग्रुप आपको चाहिए, ये बारह ही बारह ग्रुप अपने यहाँ मिल गए। अब आप ये connection as it is same कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें जैसे आपका ये स्टार्ट सिरा बाहर निकला है, ये you one निकला, इसका जो एंडिंग है, एंडिंग से एंडिंग जोड़ना है, ये स्टार्ट, इसका स्टार्ट जोड़ दिया, ये एंड, इसके एंड से जोड़ दिया और ये आपका स्टार्ट बाहर निकला, ये आपका you to हो गया। इसमें कोई दिक्कत नहीं है, जो पहले वाला ड्राइंग थी वैसे ही सेम है, तो ऐसा बराबर बैठा है। समस्या कहाँ थी? सिर्फ ये ग्रुप का बंटवारा करने में और एक पिच में, दो में थोड़ा संशोधन होता है, बाकी में कोई दिक्कत नहीं आती है। जैसे ये, ये आपका we to जो आपको बता ही दिया था कि वी वन वी टू क्यों किया गया, ये एंडिंग इसके एंडिंग से, ये स्टार्ट इसके स्टार्ट से, और ये एंड, इसका एंड इस तरफ है, तो ये आपका एंड आया, वो ये, ये एंड जुड़ गया और ये सिरा आपका बाहर निकला है आपका ये वी वन, ठीक है। और वैसे ही आपका ये डब्ल्यू वन, डब्ल्यू वन, ये एंडिंग इसके एंड से, ये स्टार्ट, स्टार्ट से और एंड जो आया वो आपके ये एंड से जोड़ दिया और ये आपका बाहर निकला आपका डब्ल्यू टू। ये सिरे आपके छः बाहर निकल गए। मोटर छोटी हो बड़ी हो, हॉर्स पावर के आधार पर टर्न का अंतर आएगा, बाकी कुछ नहीं आएगा। डिजाइनिंग चेंज आ जाती है, डिज़ाइन में जो पिच बदल जाता है और ग्रुप, COIL ग्रुप जो है ये पोल का काम कर रहे हैं। अब इसमें अगर पोल बना के देखते हैं तो वही सिस्टम है, आप इसका डायरेक्शन एरो करते जाओ और देखो कि कहाँ कहाँ से, माना कि आपकी सप्लाई यहाँ से जा रही है तो ये डायरेक्शन ऐसे कर लो, है ना, ये यहाँ से ऐसे निकला इधर गया, जहाँ जहाँ आपका ये तार जा रहा है वैसे आप चलते जाओ इस तार के ऊपर, ऐसे ही ऐसे करके आप ये चलते जाओगे तो ये जो एरो आ रहे हैं ये सब मिल करके ना एक पोल बनाएंगे। यहाँ से निकला है, ये इधर गया, यहाँ से ये आप ऐसे तीर के निशान आप लगाते जाओ, ऐसे निकला ये बाहर, ठीक है। अब आपका ये देख लो कि ये कंटिन्यूस यहाँ पर ये, ये एक पोल अलग हो गया, हो गया ना, ये, ये तीन साइडें मिलकर के यही सेम सिचुएशन बन रही है, हर एक की तीन तीन साइडें पास में आ रही है ना ये, है ना, ये दो और एक आधा इसका ये है। अब हर एक में ये डायरेक्शन भी देख लो, एक दो तीन, ये तीन साइडें मिलकर के नॉर्थ पोल बनाएगी। वो ये विषम संख्या है, पहले वाले में सम संख्या थी तो चार आ रहे थे या दो आ रहे थे, वो बात अलग थी, एक कोयल। अब यहाँ पर ये एक दोनों तीन है, ये एरो मिलकर के एक पोल बना रहे हैं, ये एरो इधर जा रहे हैं, ये जैसे आपका ये नॉर्थ पोल बना है तो ये साउथ पोल बनेगा, ये आपका नॉर्थ पोल बना है, ये साउथ पोल बनेगा, ऐसे। तो इस प्रकार से ये चार पोल बनते हैं। तो ये थोड़ा सा हट करके है सामान्य की तुलना में। तो ये तो आपका हो गया single layer. Single layer में ये थोड़ा परिवर्तन आपको करना पड़ता है। चार पोल, छत्तीस SLOT, अठारह कोयले। अब नेक्स्ट अपन इसका छत्तीस SLOT और छत्तीस कोयले करेंगे, उस समय आपको ये दिक्कत नहीं आएगी, आपका डेढ़ करना, डेढ़ करना, एक पॉइंट पाँच करना नहीं, ये सब। और पिच भी आप एक से नौ ले सकते हैं। जो अभी एक मोटर है अपने पास में सामने, तो अपन ये डबल लेयर की है और उसमें जब डबल लेयर होगी तो अपने पास में कोयलों की संख्या दुगुनी हो जाएगी। जब कोयलों की संख्या दुगुनी हो जाएगी तब अपन जो पोल बनाना चाहते हैं, बारह ग्रुप बनाने हैं और छत्तीस कोयले होगी तो तीन तीन का ग्रुप बन जाएगा। डबल लेयर में तो बन जाएगा आसानी से, single layer में कोयले ही अट्ठारह हैं, तो फिर वो बारह अट्ठारह को बारह में कन्वर्ट करना है तो फिर ये एक पॉइंट पाँच, तो ये फिर तरीका इसका ये रहता है WINDING का। और इसी हिसाब से मोस्टली सारी मोटरें बनाई जाती हैं। ठीक है, क्लियर। तो अब आपको ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको आप बना लो।